Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से पैंट की कटिंग और stitching बताऊंगी। तो इसके लिए हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है। तो इस तरह से दो मीटर फैब्रिक को हमने लंबाई में डबल फोल्ड करके रखा है। ये लंबाई है और ये चौड़ाई है। अभी हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से उठाकर हमें इसको फोर फोल्ड कर लेना है। तो ओपन वाली साइड हम अपनी तरफ रख लेंगे। इस तरह से हमने इसको फोर फोल्ड कर लिया है। ये देखिए, ये फोर लेयर्स है, ओपन साइड है ये। अभी सबसे पहले हम ऊपर से दो इंच बेल्ट के लिए छोड़ेंगे और यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ से लेंथ लेंगे। तो रेडी लेंथ है थर्टी फाइव इंच, तो थर्टी फाइव पे मार्क करेंगे और दो इंच हम फोल्डिंग के लिए लेंगे। थर्टी सेवन इंच पे निशान लगा लेना है और यहाँ पर भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी यहाँ पर हम कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch loosening लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो कमर लेंगे इलेवन इंच। अभी यहाँ से नीचे की तरफ हमें आसन लेना है। तो आसन के लिए भी हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ गया इलेवन इंच। लेकिन देखिए यहाँ पर हम डेढ़ इंच और एक्स्ट्रा ले लेंगे क्योंकि हम यहाँ पर फ्रंट का पार्ट आसन की साइड से कम करने वाले हैं। तो इस तरह से हिप का fourth part plus two inch margin तो हमारा इलेवन इंच आया, उसमें हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे तो वो आ गया साढ़े बारह इंच, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पे हम निशान लगा लेंगे। तो सभी साइज़ के लिए फार्मूला सेम ही रहेगा। तो हम यहाँ पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे क्योंकि हम फ्रंट और बैक दोनों पार्ट साथ में ही कट कर रहे हैं। अभी यहाँ पर हमें स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेनी है। ऊपर की तरफ इस लाइन को एक्सटेंड कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम तीन इंच पे मार्क करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हेवी साइज़ के लिए साढ़े तीन इंच लेना है और मीडियम साइज़ के लिए तीन इंच लेना है एक्स्ट्रा। तो यहाँ पर हम तीन इंच पे मार्क करेंगे।
यहाँ पे तीन इंच इसके लिए लेना है क्योंकि फ्रंट और बैक साथ में कट हो रहा है। अब यहाँ पे भी तीन इंच लेके इस तरह से आसन की गोलाई का शेप देंगे। अभी हमें बॉटम लेना है तो बॉटम के लिए सबसे पहले हम इसका सेंटर निकाल लेंगे। तो इसका सेंटर आया सेवन इंच पे तो सेवन इंच पे निशान लगाएँगे और यही निशान हम नीचे की तरफ भी लगा लेंगे। अभी इसके आजू बाजू में हम बॉटम लेंगे दोनों साइड में। तो बॉटम हम लेंगे एट इंच का, तो फोर इंच इस तरफ लेना है और फोर इंच दूसरी साइड में लेना है जो हमने मार्क किया है उसके। इस तरह से इसके बीचों बीच हमें बॉटम ले लेना है। तो इस तरह से ये एट इंच का बॉटम हो गया। अभी नीचे की तरफ इस लाइन को स्ट्रेट करेंगे। अभी इस लाइन को यहाँ पर जोड़ना है और इसको यहाँ पर इसके सामने निशान लगा के जोड़ देना है। तो इस तरह से पैंट की मार्किंग हो गई है, बहुत ही सिंपल है। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो हमने पैंट की कटिंग कर ली है। इस तरह से देखिए ये चार पीस है, दो फ्रंट के और दो बैक के। दो दोनों पीस को हमें अलग-अलग करके रखना है। उसके बाद हम stitching करेंगे। तो सबसे पहले हम आसन में सिलाई लगा देंगे। तो हमने आसन में सिलाई लगा दी है सबसे पहले। उसके बाद हम इसको इस तरह से ओपन करके रखेंगे और इसके ऊपर हमें दूसरे वाले पीस को भी रख देना है। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। तो देखिए दोनों पार्ट्स को हमने सीधी साइड अंदर की तरफ रख के तो अभी देखिए हमारा फ्रंट का जो पार्ट है वो छोटा होता है और बैक का बड़ा होता है। तो आसन वाली साइड से हम फ्रंट पार्ट को छोटा कर लेंगे। अभी यहाँ से हम डेढ़ इंच नीचे की तरफ मार्क कर लेंगे। एकदम सेंटर पे ही हमें डेढ़ इंच नीचे की तरफ मार्क करना है। उसके बाद इसको यहाँ पे जोड़ देना है।
और इसको भी इस तरफ जोड़ देना है। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान देना है कि हमें सिर्फ ऊपर वाले पार्ट को ही कट करना है, दूसरे वाले पार्ट को हमें कट नहीं करना है। तो इस तरह से फ्रंट पार्ट को हमने आगे से छोटा कर लिया है। तो अभी सबसे पहले हमें इसके सेंटर में सिलाई लगानी है और उसके बाद इसके साइड्स में भी हमें सिलाई लगा देनी है। तो हमने सेंटर में सिलाई लगा दी है और साइड्स में भी सिलाई लगा दी है। अभी हम इसके बॉटम को फोल्ड करेंगे। तो बॉटम के लिए हमने दो इंच लिया था, तो उसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया है। अभी हम बेल्ट बनाएंगे। तो इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। जितना चौड़ा इलास्टिक है उतनी पट्टी फोल्ड कर लेनी है। तो हमने बेल्ट को फोल्ड कर लिया है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा ओपन रखा है, इसमें से इलास्टिक डालेंगे। तो ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो हमने 27 इंच की ली है। अभी ये हमने सेफ्टी पिन लिया है, पिन को यहाँ पर लगा लेंगे और इलास्टिक को इसके अंदर पास करेंगे। इस तरह से हमने इलास्टिक डाल लिया है। अब इसको ओवरलैप करके स्टिच करेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इलास्टिक को हम अंदर की तरफ कर लेंगे और जो हमने ओपन रखा था उसको स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये हमने इलास्टिक लगा लिया है और ये हमारा पैंट रेडी हो गया है। बहुत ही कंफर्टेबल है और बहुत ही इजी भी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए।